हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम चेकआउट करेंगे कि आप Provider स्टेट मैनेजमेंट पैकेज की हेल्प से अपने डेटा को कैसे लोड करेंगे। जब आपका डेटा लोड हो रहा होगा तो आप लोडिंग इंडिकेटर कैसे शो अप करोगे, उसके बाद जब आपका डेटा लोड हो जाएगा उसे आप यूआई पार्ट में कैसे डिस्प्ले करेंगे। ओके, देन उसके बाद जो आपके यहाँ पे पर्टिकुलर आइटम शो अप हो रहे हैं, इसके अंदर अगर आप कोई भी बटन ऐड करना चाहते हो लाइक ऐड टू कार्ट या फेवरेट बटन, उसके ऊपर अगर आप प्रेस करोगे तो उस पर्टिकुलर डेटा आइटम के अंदर आप लोडिंग इंडिकेटर कैसे शो अप करोगे। एंड लास्ट में अगर आप अपनी लिस्ट को मैनुअली रिफ्रेश करना चाहते हैं तो बॉटम में फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर आप क्लिक करके इस फंक्शन को कैसे कॉल करोगे जो आपने Provider क्लास के अंदर क्रिएट किया होगा। ओके, तो अब मैं आपको यहाँ एप्लीकेशन का डेमो शो कर देता हूँ जो हम इस वीडियो के अंदर क्रिएट करेंगे। अब देखिए, जैसे ही आप इस स्क्रीन को फर्स्ट टाइम लोड करेंगे तो आपको यहाँ पे एक लोडिंग इंडिकेटर शो होगा। उसके बाद जब आपका डेटा लोड हो जाएगा तो आपको यहाँ यूआई पार्ट शो होगा। तो इसको यहाँ से हम रिफ्रेश करते हैं ताकि जो हमारा इनिट स्टेट है वो दोबारा से रिबिल्ड हो और आपको यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर शो होना चाहिए। तो ये देखिए, अभी आपको यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर शो हो रहा है। जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा आपको यहाँ पे लिस्ट आपकी शो अप हो गई। देन उसके बाद आपके यहाँ पे जो इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स हैं इसमें आपको ये राइट साइड में आइकन शो अप हो रहा है। अगर इस आइकन के ऊपर आप क्लिक करेंगे और ये आइकन अगर फिल्ड होगा तो यहाँ पे आपको लोडिंग इंडिकेटर शो अप होगा और देन आपका आइकन ये अनफिल्ड हो जाएगा। तो लेट्स हम सेकंड आइकन के ऊपर यहाँ प्रेस करते हैं तो ये देखिए अभी आपको लोडिंग इंडिकेटर शो होगा और ये अनफिल्ड हो गया। तो लेट्स हम थर्ड आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं, अभी ये अनफिल्ड है तो आपका यह फिल्ड हो जाएगा। तो इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए लोडिंग इंडिकेटर और आपका ये फिल्ड हो गया। देन लास्ट में अगर आप इस लिस्ट को मैनुअली रिफ्रेश करना चाहते हैं तो ये फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो दोबारा से आपकी लोडिंग स्क्रीन शो होगी और आपकी ये लिस्ट रिफ्रेश हो जाएगी। तो लेट्स हम क्लिक करते हैं, ये देखिए ये रहा आपका लोडिंग एनिमेशन। जैसे ये कंप्लीट होगा आपके यहाँ पे लिस्ट शो अप हो जाएगी। ओके, तो ये फंक्शनलिटीज हम इंप्लीमेंट करेंगे यूजिंग Provider स्टेट मैनेजमेंट। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। Hello friends, help build FFC जिसमें हम एक फ्लटर कोर्स क्रिएट कर रहे हैं राइट फ्रॉम वेरी बेसिक्स। तो अगर आप किसी भी पॉइंट पे कोई भी हेल्प प्रोवाइड करना चाहते हैं तो सिंपली डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म में आपको अपना name and email ID pass on करना है। Then we will catch up in Google Meet. Okay, because I believe we together can definitely make a difference buddy. तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग पार्ट पर। उससे पहले चलते हैं वन नोट एप्लीकेशन पे और जो भी इसका कॉन्सेप्ट है वहाँ पे चेकआउट करते हैं। देन सिंपली यहाँ पे आके इसे कोड करेंगे। तो चलते हैं वन नोट एप्लीकेशन के ऊपर। अब इस वीडियो में आगे प्रोसीड करने से पहले अगर जो हमारे प्रोवाइडर्स के बेसिक्स होते हैं उनमें आपको अगर थोड़ा सा भी इशू है, लाइक हमारा चेंज नोटिफायर क्या होता है, कंज्यूमर क्या होता है, हम अपने Provider को रूट लेवल में कैसे हम रजिस्टर करते हैं, अगर आपको इसमें थोड़ा सा भी इशू है तो इस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। इसमें मैंने आपको डिटेल्ड वे में एक्सप्लेन किया है कि प्रोवाइडर्स क्या होते हैं, स्टेट मैनेजमेंट क्या होता है, हम Provider स्टेट मैनेजमेंट को क्यों यूज़ करें जब हम डायरेक्टली अपने फंक्शंस को कॉल करा सकते हैं और अपना यूआई पार्ट में सारा काम कर सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस का आंसर मैंने इस वीडियो के अंदर आपको प्रोवाइड किया है, जिसमें मैंने एक काउंटर एप्लीकेशन क्रिएट किया है और उसमें ये सारे कॉन्सेप्ट को डिटेल्ड वे में एक्सप्लेन किया है। तो आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, देन इस वीडियो को यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। ओके, तो अब मैं इसको स्लाइड करता हूँ और अपना डिस्कशन पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपली हमें दो फाइल्स क्रिएट करनी है। सबसे पहली जो हमारी फाइल होने वाली है वो होगी हमारे यहाँ पे चेंज नोटिफायर, जिसके अंदर सिंपली हम अपने वेरिएबल्स और फंक्शंस को कोड करेंगे और अपना Provider यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे। देन उसके बाद जो हमारी सेकंड फाइल होने वाली है इसमें हम अपना यूआई पार्ट कोड करेंगे और सिंपली हम इसमें अपना कंज्यूमर यूज करेंगे जिसके अंदर अपना Provider हम पास ऑन करेंगे। और थर्ड आपको क्या करना होता है, जो भी आप Provider यहाँ पे क्रिएट करते हो वो आपको रूट लेवल में रजिस्टर करना होता है। अब रजिस्टर करने के लिए सिंपली हम क्या करेंगे, जो आपका मटेरियल ऐप होता है उसको हम रैप करेंगे यहाँ पे मल्टी Provider के अंदर और सिंपली इसके अंदर अपने Provider को हम यहाँ पे रजिस्टर कर देंगे। ओके, देन उसके बाद यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट फाइल थी इसमें हम अपना वेरिएबल क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ऑल डेटा एक लिस्ट क्रिएट करेंगे जिसके अंदर हम अपना डेटा स्टोर कराएंगे जो भी आप सर्वर लोकल डेटाबेस से आप गेट करोगे। ओके, देन उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे एक बुलियन वेरिएबल क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा इज लोडिंग। अगर इसकी वैल्यू ट्रू होगी तो सिंपली आपको यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर शो होगा। अगर इसकी वैल्यू फॉल्स होगी तो जो भी डेटा इस ऑल डेटा लिस्ट के अंदर स्टोर होगा वो हम यूआई पार्ट में डिस्प्ले कराएंगे। ओके, देन उसके बाद इस फाइल के अंदर सिंपली हम अपना एक गेट डेटा फंक्शन क्रिएट करेंगे जिसके अंदर सिंपली आप अपने सर्वर से लोकल डेटाबेस से डेटा गेट करोगे और इस लिस्ट के अंदर स्टोर कराओगे। ओके, अब ये फंक्शन हमारा जैसे ट्रिगर होगा तो आपने जो इस लोडिंग वेरिएबल बनाया था इसको आप ट्रू सेट करोगे। देन उसके बाद आप नोटिफाई लिसनर को कॉल करोगे ताकि जो भी कंज्यूमर इस Provider को लिसन कर रहे होंगे वो यूआई पार्ट को दोबारा से रीबिल्ड करेंगे। देन इस लाइन के नीचे सिंपली आपको अपना लॉजिक पार्ट कोड करना है। अगर आप यहाँ पे सर्वर से डेटा गेट करना चाहते हो तो सिंपली आप यूज करोगे H T T P dot get और इसके अंदर अपना यू आर एल पास कर दोगे। उसके बाद जो भी आपको यहाँ से रिस्पॉन्स गेट होगा उसको आप डिकोड करोगे और इस लिस्ट के अंदर स्टोर करा दोगे। अगर आप लोकल स्टोरेज से अपना डेटा गेट करेंगे जैसे आपका हाइव हो गया या फिर आपका यहाँ पे शेयर्ड प्रेफरेंस या फिर आपका एस क्यू एफ लाइट प्लगइन, तो सिंपली यहाँ से आप अपने डेटा को गेट करना और सिंपली जो आपकी ऑल डेटा लिस्ट थी इसको आप इक्वेट कर देना। देन उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, जो आपका इस लोडिंग था इसको आपको यहाँ पे फॉल्स सेट करना है क्योंकि अब आपका डेटा लोड हो चुका है। देन सिंपली आपको अगेन कॉल करना है नोटिफाई लिसनर ताकि आपका जो यूआई पार्ट होगा कंज्यूमर के अंदर वो दोबारा से बिल्ड हो। ओके, देन उसके बाद जो हमारी यूआई फाइल थी इसमें हम क्या करेंगे, सिंपली बॉडी के अंदर यूज करेंगे हम यहाँ पे कंज्यूमर जो आपको Provider के अंदर से ही प्रोवाइड होता है। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे Provider का नेम पास करना होता है जिस Provider को आप लिसन करना चाहते हो, और इसके अंदर आपको तीन वैल्यू पास करनी है। सबसे पहले आपका कॉन्टेक्स्ट, सेकंड आपको यहाँ पे Provider नेम और थर्ड आपको यहाँ पे चाइल्ड। कॉन्टेक्स्ट तो आपको विजिट बिल्ड के अंदर से मिलेगा, चाइल्ड के अंदर सिंपली आप अपना यूआई पार्ट पास करोगे एंड उसके बाद इस Provider नेम वेरिएबल की हेल्प से आप अपने वेरिएबल और फंक्शंस को कॉल करा सकते हैं। ओके, तो सिंपली हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे अगर हमारा इस लोडिंग वेरिएबल ट्रू है तो सिंपली हम यहाँ पे अपनी loading Screen रिटर्न करेंगे। अगर इसकी वैल्यू फॉल्स होती है तो सिंपली हम यहाँ पे यूज करेंगे अपना लिस्ट टू डॉट बिल्डर और इस डेटा को यहाँ पे रिप्रेजेंट करा देंगे। ओके, देन उसके बाद जो आपको यहाँ पे बॉटम में फ्लोटिंग एक्शन बटन शो हो रही है इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हो और आप अपनी लिस्ट को दोबारा रिफ्रेश करना चाहते हो तो सिंपली आपको क्या करना होगा, हम यहाँ पे यूज करेंगे Provider डॉट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। इसके अंदर सिंपली आपको यहाँ पे पास करना होता है कि आप किस Provider को लिसन करना चाहते हो। देन इसके अंदर आप सिंपली कॉल करोगे गेट डेटा फंक्शन।
और यहाँ पे जो हमें इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है, इस कॉन्टेक्स्ट के बाद जो इसकी लिसन प्रॉपर्टी होती है इसको आपको फॉल्स सेट करना होगा। अभी हम ये फॉल्स सेट क्यों करते हैं, देखिए जब भी आपका यूआई पार्ट रीबिल्ड होगा तो हमें ये फ्लोटिंग एक्शन बटन रीबिल्ड नहीं करनी है। तो जब भी आप Provider को विजिट ट्री के बाहर से कॉल कराते हो तो सिंपली जो लिसन प्रॉपर्टी होती है इसको आपको फॉल्स सेट करना होता है। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए जब भी यूजर इस पेज को ओपन करेगा तो जो हमारा इनिट फंक्शन होता है इसके अंदर हम अपना गेट डेटा फंक्शन कॉल करेंगे एंड उसके बाद लास्ट में जो आपको यहाँ पे हार्ट आइकन शो हो रहा है इसकी फंक्शनलिटी इंप्लीमेंट करेंगे। ओके, तो अगर आपको यहाँ पे कोई भी इशू आए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अपन वीएस कोड पे इसे स्टेप बाय स्टेप चेकआउट करेंगे तो मे बी आपके डाउट्स वहाँ पे क्लियर हो जाए। और यहाँ पे मैं अज्यूम करता हूँ जो हमारा Provider package होता है सिंपली इसका वर्जन आपने कॉपी करके अपनी पबस्टर डॉट फाइल के अंदर प्लेस किया होगा और देन इस फाइल को आपने सेव कर दिया होगा। ओके, तो अब चलते हैं वीएस कोड के ऊपर अपना कोडिंग पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो इसको यहाँ से करते हैं मिनिमाइज। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग पार्ट। पर उससे पहले मैं ये अज्यूम कर लेता हूँ कि आपने पैकेज पबगेट कर लिया होगा। तो यहाँ से पबस्टर डॉट फाइल को ओपन करते हैं। तो सिंपली आपने अपना पैकेज यहाँ पे पेस्ट किया होगा, देन इस फाइल को सेव करके इस पैकेज को पबगेट कर लिया होगा। और अब मैं आपको यहाँ पे फाइल स्ट्रक्चर एक्सप्लेन कर देता हूँ जो हम इस वीडियो में क्रिएट करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे हमने एक फोल्डर क्रिएट किया जिसका नाम है प्रैक्टिस। इसके अंदर जो हमारी फर्स्ट फाइल है डेटा डॉट डॉट, इसके अंदर हमने सारा डेटा स्टोर किया जिसको हम यूआई पार्ट में यूज करेंगे। देन उसके बाद जो हमारी सेकंड फाइल होती है प्रैक्टिस डॉट डॉट, इसके अंदर हम अपना यूआई पार्ट क्रिएट करेंगे। और थर्ड है हमारे यहाँ पे प्रैक्टिस Provider डॉट डॉट, इसके अंदर हम अपने वेरिएबल्स और फंक्शंस कोड करेंगे और अपना Provider भी क्रिएट करेंगे। ओके, तो सबसे पहले इस फाइल से अपना कोडिंग पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ साइड बार को हम क्लोज करते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे अपनी क्लास का नेम प्रोवाइड करना है और आप यहाँ पे कोई भी क्लास का नेम प्रोवाइड कर सकते हैं। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे यूज करना है एक्सटेंड कीवर्ड और जो आपको Provider package के अंदर से चेंज नोटिफायर प्रोवाइड होता है उसको आपको यहाँ पे यूज करना है। और इस फाइल के अंदर हम अपने वेरिएबल्स और फंक्शंस कोड करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक बुलियन वेरिएबल क्रिएट करना है, तो इसका नाम देते हैं यहाँ पे इज लोडिंग और इसकी इनिशियल वैल्यू हम यहाँ पे फॉल्स सेट कर देते हैं। उसके बाद जो आपको यहाँ पे सेकंड लिस्ट क्रिएट करनी है जिसके अंदर आप डेटा स्टोर कराओगे जो भी आप सर्वर या लोकल डेटाबेस से गेट करोगे। तो सिंपली हम यहाँ पे टाइप करते हैं ऑल, तो स्टार्टिंग में ये लिस्ट हमारी एम्प्टी होने वाली है। देन उसके बाद सिंपली यहाँ पे हम अपना फंक्शन क्रिएट करेंगे। तो लेट्स से हम इसका नाम देते हैं यहाँ पे गेट डेटा। अब इस फंक्शन के अंदर आपको सबसे पहले क्या करना है, देखिए जो आपका इस लोडिंग वेरिएबल हमने क्रिएट किया है इसको आप ट्रू सेट करोगे ताकि आपके यूआई पार्ट में आपको यहाँ पे लोडिंग एनिमेशन शो हो। तो सिंपली इसको यहाँ पे हम सेट करते हैं ट्रू। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे कॉल करना है नोटिफाई लिसनर्स। तो इससे क्या होगा, देखिए जिस भी कंज्यूमर के अंदर आपने इस डेटा Provider को यूज किया होगा वो सारे कंज्यूमर्स अपने आप को रिबिल्ड करेंगे। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना लॉजिक पार्ट इंप्लीमेंट करना है। तो अगर आप सर्वर से डेटा गेट करना चाहते हो तो सिंपली आप क्या करोगे, आप टाइप करोगे यहाँ पे H T T P dot get और इसके अंदर अपना यूआरएल आप पास ऑन कर दोगे जो भी आपका यूआरएल होने वाला है। देन उसके बाद यहाँ से आपको जो भी रिस्पॉन्स गेट होगा उसको आप डिकोड करोगे और टॉप पे जो हमने यहाँ पे ऑल डेटा लिस्ट बनाई थी इसको आप सिंपली इक्वेट कर दोगे। ओके, और अगर आप यहाँ पे लोकल डेटाबेस से अपना डेटा गेट करोगे तो सिंपली आपको यहाँ पे लॉजिक पार्ट इंप्लीमेंट करना है। जैसे अगर आप हाइव यूज करोगे तो आपको टाइप करना है हाइव डॉट गेट, उसके अंदर अपनी की को प्रोवाइड करना। अगर आप यहाँ पे शेयर्ड प्रेफरेंस यूज कर रहे हो तो सिंपली आपको टाइप करना पड़ेगा यहाँ पे डॉट रीड फंक्शन। और यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, देखिए जो हमने डेटा डॉट डार्ट फाइल बनाई थी इसके अंदर से सिंपली अपने डेटा को गेट कर लेंगे। और यहाँ पे हम सिंपली यूज करेंगे फ्यूचर डॉट डिलीट ताकि आपको ऐसा लगे कि हमारा डेटा सर्वर से आ रहा है। तो सिंपली हम यहाँ पे यूज करेंगे फ्यूचर डॉट डिलीट।
और यहाँ पे ड्यूरेशन प्रॉपर्टी के अंदर अपना टाइम ड्यूरेशन पास ऑन कर देंगे। तो लेट्स से हम यहाँ पे सेकंड्स के अंदर थ्री पास कर देते हैं। देन उसके बाद जो हमारी कॉल बैक होती है इसको यहाँ पे एम्प्टी डिक्लेयर कर देते हैं। और उसके बाद सिंपली यहाँ पे हम अवेट कीवर्ड का यूज़ कर लेते हैं ताकि यहाँ पे तीन सेकंड्स का हमें गैप मिल जाए और इस फंक्शन को कर देते हैं असिंक्रोनस फंक्शन। ओके, देन उसके बाद सिंपली जो हमने टॉप पे ऑल डेटा लिस्ट क्रिएट करी है इसको हम इक्वेट करेंगे जो हमारी ये डेटा फाइल है। तो इसमें ऑल कॉफी डेटा इसको हम यहाँ पे इसके इक्वेट कराते हैं और सेमी कॉल। ओके, देन उसके बाद सिंपली हम क्या करेंगे, जो हमारा इज लोडिंग वेरिएबल था इसको हम यहाँ पे फॉल्स सेट करेंगे और हम लास्ट में कॉल कराएंगे नोटिफाई लिसनर ताकि हमारा जो यूआई पार्ट है वो दोबारा से रीबिल्ड हो। अब यहाँ पे हमने अपने वेरिएबल्स कोड कर लिए और फंक्शन भी कोड कर लिया। अब हमें क्या करना है, सिंपली इस फंक्शन को कॉल कराना है और अपना यूआई पार्ट क्रिएट करना है। पर उससे पहले सिंपली जो आपने यहाँ पे अपना Provider क्रिएट किया इसको आपको रजिस्टर करना होगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसको एकदम टॉप लेवल पे डिक्लेयर करेंगे। तो इसके लिए आपको जाना है मेन डॉट डार्ट में और यहाँ पे जो आपका मटेरियल ऐप होता है इसको हम सिंपली रैप करेंगे यहाँ पे मल्टी Provider विजिट से। तो सिंपली अपन यहाँ पे टाइप करते हैं मल्टी Provider एंड इसके अंदर जो हमारी प्रोवाइडर्स की लिस्ट होती है इसमें आपको यहाँ पे अपने इंडिविजुअल प्रोवाइडर्स पास करने होते हैं और उसका सिंटैक्स क्या होने वाला है ये मैं आपको यहाँ पे शो अप कर देता हूँ। तो इस पर हम होवर करते हैं और यहाँ पे जो सिंटैक्स है इसको कॉपी करते हैं, देन उसके बाद सिंपली यहाँ पे पेस्ट करते हैं और यहाँ पे Provider की जगह सिंपली आपको टाइप करना है चेंज नोटिफायर Provider. देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे Provider का नेम पास करना है। तो हमने Provider क्रिएट किया यहाँ पे डेटा Provider, इसको कॉपी करते हैं और सिंपली यहाँ समथिंग की जगह को रिमूव करते हैं और इसको पेस्ट करते हैं। देन यहाँ पे भी आपको सिंपली पेस्ट करना है। अब जो आपने Provider क्रिएट किया था ये रजिस्टर हो चुका है। अब सिंपली आप यहाँ पे विजिट ट्री में इस Provider को यूज कर सकते हो। ओके, तो इस फाइल को सिंपली यहाँ से सेव करते हैं। देन उसके बाद चलते हैं अपनी प्रैक्टिस डॉट डार्ट में और Provider को यूज करते हैं जो हमने क्रिएट किया। ओके, तो यहाँ पे सिंपली हमने एक फाइल क्रिएट करी है जिसका नाम है प्रैक्टिस Provider और इसे हमने अपने मेन डॉट डार्ट के होम से कॉल कराया था। ओके, और इसके अंदर ही हम यूज करेंगे अपना कंज्यूमर। तो सिंपली यहाँ पे हमने क्या किया, ऐप बार में हमने टेक्स्ट यूज किया, Provider एपीआई कॉल जो आपको टॉप में शो हो रहा है। देन हमने सिंपली यहाँ पे फ्लोटिंग एक्शन बटन क्रिएट करी है जो आपको यहाँ बॉटम में शो हो रही है और इसका जो ऑन प्रेस्ड है इसमें हम कॉल करेंगे अपना गेट डेटा फंक्शन। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बॉडी पार्ट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी बॉडी प्रॉपर्टी होती है इसके अंदर हम यूज करेंगे कंज्यूमर जो हमें Provider package के अंदर से प्रोवाइड होता है। तो सिंपली अपन यहाँ पे टाइप करेंगे कंज्यूमर और इसके अंदर सिंपली आपको यहाँ पे टाइप पास करना होता है। तो हम यूज करेंगे डेटा Provider. देन उसके बाद सिंपली इसके अंदर आपको यहाँ पे बिल्डर प्रॉपर्टी डिफाइन करनी होती है और बिल्डर के अंदर सिंपली आपको तीन आर्गुमेंट्स पास करने। सबसे पहले आपको यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट पास करना है, उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे एक वेरिएबल का नेम पास करना है जिसके अंदर आप Provider को स्टोर करोगे। तो लेट्स से हम यहाँ पे टाइप करते हैं प्रो नेम। देन उसके बाद सिंपली लास्ट में आपको यहाँ पे चाइल्ड पास करना है जो आप यहाँ पे यूआई पार्ट क्रिएट करना चाहते हो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले चेक करेंगे अगर हमारा यहाँ पे इज लोडिंग वेरिएबल ट्रू होता है तो यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर शो करेंगे, अगर वो फॉल्स होता है तो अपनी यहाँ पे लिस्ट व्यू बिल्डर शो कराएंगे। तो सिंपली हम यहाँ पे टाइप करेंगे इफ और यहाँ पे टाइप करेंगे pro name dot is loading. तो सिंपली यहाँ से हम रिटर्न करेंगे अपना लॉटी एनिमेशन। तो यहाँ पे टाइप करते हैं लॉटी डॉट एसेट और इसके अंदर अपने एनिमेशन प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे एनिमेशंस और यहाँ पे जो हम कॉफ़ी एनिमेशन यूज़ करने वाले हैं वो सिंपली आप गेट कर सकते हो जो आपकी लॉटी फाइल्स वेबसाइट है वहाँ से। ओके, और अगर आप ये चेकआउट करना चाहते हो कि लॉटी एनिमेशन कैसे यूज़ करते हैं तो सिंपली डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक पास कर दूंगा, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया, ये मैं आपको शो कर देता हूँ एनिमेशन, और इसके अंदर हमारा coffee dot JSON animation present है। ओके, सिंपली साइड बार को क्लोज करते हैं और इस एनिमेशन को यहाँ यूज़ करते हैं कॉफ़ी डॉट जेसन।
देन इसके बाद अगर इस वेरिएबल की वैल्यू यहाँ से फॉल्स होती है तो हमारा एल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो सिंपली अभी यहाँ सेंटर में टेक्स्ट को रिटर्न कराते हैं, सिंपली चाइल्ड, फिर उसके बाद टेक्स्ट, और यहाँ पे सिंपली अपन पास कर देते हैं डेटा लोडेड। ओके, देन उसके बाद जो हमारा लॉटी एनिमेशन है इसको भी सेंटर में अपन रैप कर देते हैं। तो अब आपने यूआई पार्ट यहाँ पे क्रिएट कर लिया। अगर आपका इज लोडिंग ट्रू होगा तो सिंपली आपको यहाँ सेंटर में लोडिंग एनिमेशन शो होगा। अगर इसकी वैल्यू फॉल्स होगी तो सिंपली आपको यहाँ पे टेक्स्ट शो होगा डेटा लोडेड। अब आपने जो फंक्शन क्रिएट किया था उसको आपको इस फ्लोटिंग एक्शन बटन से कॉल भी कराना है। तो सिंपली हम इसको यहाँ स्लाइड करते हैं। अब इसके बाद जो हमारा ऑन प्रेस्ड इवेंट होता है इस पर हम अपना फंक्शन को कॉल करेंगे। तो यहाँ से आप डायरेक्टली अपने फंक्शन को कॉल नहीं करा सकते क्योंकि आपने जो कंज्यूमर यूज़ किया है इसका स्कोप सिर्फ यहाँ तक है। और सिंपली आप कॉल कराना चाहते हो फ्लोटिंग एक्शन बटन के अंदर तो सिंपली क्या करेंगे, Provider के अंदर हमें यहाँ पे दूसरा मेथड प्रोवाइड होता है जिसका नाम होता है यहाँ पे Provider डॉट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। तो आपको उसको यूज करना है। तो सिंपली आप टाइप करोगे यहाँ डॉट ऑफ और इसके अंदर आपको प्रोवाइड होता है कॉन्टेक्स्ट, और इसके पहले आपको डिफाइन करना होता है कि आप यहाँ पे किस Provider क्लास को लिसन करना चाहते हो। तो सिंपली जो हमारी डेटा Provider क्लास थी इसको हम लिसन करेंगे। अब आप यहाँ पे सिंपली डॉट टाइप करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे लिस्ट भी मिल गई, आपको यहाँ पे वेरिएबल भी मिल गया और आपको यहाँ पे अपना फंक्शन भी मिल गया। तो सिंपली इस फंक्शन को हम कॉल कराते हैं। ओके, अब यहाँ से सिंपली अपनी एप्लीकेशन को हम रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, तो अभी आपको यहाँ पे डेटा लोडेड सेंटर में शो होगा क्योंकि जो इस लोडिंग वेरिएबल है इसकी वैल्यू अभी यहाँ पे फॉल्स है। तो अब यहाँ पे अगर हम इस फ्लोटिंग एक्शन बटन आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका सिंपली यहाँ पे गेट डेटा फंक्शन ट्रिगर होगा। जब आपका यहाँ पे गेट डेटा फंक्शन ट्रिगर होगा तो इस लोडिंग की वैल्यू ट्रू हो जाएगी, तो आपको यहाँ पे लोडिंग एनिमेशन शो होगा। देन उसके बाद यहाँ पे हम थ्री सेकंड्स का वेट कर रहे हैं। देन देन उसके बाद जो ऑल डेटा लिस्ट क्रिएट करी थी इसके अंदर हम सिंपली अपना डेटा स्टोर करा रहे हैं। इस लोडिंग को फॉल्स सेट करेंगे, नोटिफाई लिसनर को कॉल करेंगे तो यहाँ से आपका लोडिंग एनिमेशन रिमूव होगा और आपको यहाँ पे डेटा लोडेड शो अप हो जाएगा। तो अब अगर हम इस फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ कंसोल में एरर शो अप होगी। तो इसको मैं थोड़ा स्लाइड कर देता हूँ। अब यहाँ पे प्रेस करते हैं यहाँ पे फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर और ये देखिए आपको यहाँ पे एरर शो अप हो गई। और जिस एरर में है सिंपली आपको क्या करना है, जो लिसन प्रॉपर्टी होती है इसको आपको यहाँ पे फॉल्स सेट करना है, क्योंकि अगर आप Provider को विजिट ट्री के बाहर से कॉल कराते हैं तो सिंपली लिसन प्रॉपर्टी को आपको फॉल्स सेट करना होता है, क्योंकि जब भी आपका विजिट दोबारा रिबिल्ड होगा तो हमें इस पार्ट को रिबिल्ड नहीं करना। तो सिंपली यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्स्ट है इसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगी लिसन प्रॉपर्टी, इसको आप फॉल्स सेट कर दो। अब इस बार अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कोई भी एरर शो अप नहीं होगी, सिंपली आपको यहाँ पे लॉटी एनिमेशन शो अप होगा। देन उसके बाद डेटा लोडेड, तो इसको मैं स्लाइड कर देता हूँ। अब प्रेस करते हैं इस फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर तो ये देखिए अभी आपको यहाँ पे एनिमेशन शो हो रहा है। देन उसके बाद डेटा लोडेड आपको शो अप हो जाएगा। ओके, अब हमें क्या करना है, देखिए जो हमने यहाँ पे लिस्ट क्रिएट करी है ऑल डेटा, इसके अंदर से सारे डेटा को गेट करना है और यूआई पार्ट में डिस्प्ले करना है। तो हम क्या करेंगे, जाते हैं प्रैक्टिस डॉट डार्ट में और यहाँ पे जो हम रिटर्न करा रहे थे डेटा लोडेड इसको रिमूव करते हैं और अपना यूज करते हैं लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर, उसके अंदर अपना यूआई पार्ट कोड करते हैं। ओके, तो यहाँ पे पहले मैं यूआई पार्ट क्रिएट कर लेता हूँ, देन आपको एक्सप्लेन कर दूँ।
तो अब हमारा यहाँ पे list view dot builder create हो चुका है और इसको यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे जो हमारा आइटम काउंट होता है इसको हमने इक्वेट कराया जो हमारा Provider क्लास के अंदर जो ऑल डेटा लिस्ट थी उसकी लेंथ के इक्वल। देन उसके बाद श्रिंक रैप को हमने ट्रू किया और आइटम बिल्डर में हमने यूज किया सिंपली लिस्ट टाइप। इसकी लीडिंग प्रॉपर्टी में हम यूज कर रहे हैं सर्कुलर एवेटार और इसके अंदर अपनी इमेज पास ऑन कर रहे हैं। देन उसके बाद टाइटल के अंदर हम यहाँ पे सिंपली नेम को शो अप कर रहे हैं और सब टाइटल के अंदर अपना डिस्क्रिप्शन शो अप कर रहे हैं। और ये सारी वैल्यूज जो हमारी ऑल डेटा लिस्ट थी इसके अंदर हमने की और वैल्यू पेयर में स्टोर कराई थी। ओके, अब इस फाइल को यहाँ से हम सेव करते हैं तो आपको यूआई पार्ट में लिस्ट स्टाइल के अंदर अपना डेटा शो अप होगा। ये देखिए। ओके, तो यहाँ पे जो हमारा टाइटल होता है इसको यहाँ पे थोड़ा हम बोल्ड करते हैं, तो यहाँ पे यूज करेंगे स्टाइल प्रॉपर्टी, इसको करते हैं टेक्स्ट स्टाइल और यहाँ पे जो इसका फॉन्ट वेट होता है उसको करते हैं फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड। अब इसे सेव करते हैं तो अब ये बोल्ड हो गया। ओके, देन उसके बाद अगर आप दोबारा इस फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो पहले आपको यहाँ पे लोडिंग एनिमेशन शो होगा, देन उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी लिस्ट शो अप हो जाएगी। ये देखिए। ओके, अब यहाँ पे हमारा एक इशू है, देखिए जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को रिस्टार्ट करोगे तो आपका यहाँ से डेटा लोड हुआ शो अप नहीं होगा। तो ये एप्लीकेशन हमारा रिस्टार्ट हो रहा है और ये सारा डेटा आपका यहाँ से रिमूव हो जाएगा। ये देखिए। ओके, अब यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आप जो अपना फंक्शन कॉल करा रहे हो वो आप इस फ्लोटिंग एक्शन बटन पे जब प्रेस करते हो तब आप अपना फंक्शन कॉल करा रहे हो। लेकिन जो हमारे रियल लाइफ एप्लीकेशन होते हैं उसमें क्या होता है, जैसे ही आपका एप्लीकेशन स्टार्ट होता है आप सारे फंक्शन ट्रिगर करते हो जो भी आपको ट्रिगर करने होते हैं और आपको यहाँ पे डेटा शो अप हो जाता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, सिंपली जो हमारा इनिट फंक्शन होता है उसके अंदर हम अपने फंक्शन को ट्रिगर कराएंगे। पर यहाँ पे एक हमारा कैच है वो मैं आपको यहाँ पे शो करता हूँ। पहले हम टाइप करते हैं यहाँ पे इनिट स्टेट और इसके अंदर सिंपली अपने फंक्शन को कॉल कराते हैं। अब यहाँ पे अपने फंक्शन को कॉल कराने के लिए सिंपली जो लाइन हमने बॉटम में राइट करी थी इसको यहाँ से सिंपली कॉपी करते हैं, देन यहाँ पे सिंपली अपन पेस्ट करते हैं। अब इस एप्लीकेशन को अगर हम दोबारा से रिस्टार्ट करेंगे तो सिंपली आप इस गेट डेटा फंक्शन को कॉल करा रहे हो, पर यहाँ पे आपको कंसोल में एरर शो होगी। तो सिंपली यहाँ से इससे करते हैं रिस्टार्ट और यहाँ पे आपको बहुत बड़ी सी एरर शो होने वाली है। आपको लोडिंग इंडिकेटर यहाँ पे शो हो गया और ये रही आपकी एरर। तो इसको मैं पहले ही शो कराता हूँ। तो यहाँ पे हमारा क्लैश क्या हो रहा है, देखिए आपका विजिट ट्री भी बिल्ड हो रहा था और सिंपली जो आपने गेट डेटा फंक्शन कॉल कराया इसके अंदर जो आपने नोटिफाई लिसनर यूज किया था ये भी ट्रिगर हो गया। अब एक ही टाइम पे आपका यूआई पार्ट भी बिल्ड हो रहा है और आपको नोटिफाई लिसनर भी ट्रिगर हो गया, यहाँ से आपको इशू आ रहा है। अब हमें क्या करना है, जो हमारा गेट डेटा फंक्शन होगा इसको हम कॉल करेंगे जब हमारा यहाँ पे विजिट बिल्ड कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस लाइन को यहाँ से हम कट करते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे यूज करेंगे विजिट बाइंडिंग, उसके बाद सिंपली आपको टाइप करना है डॉट इंस्टेंट और इसके अंदर आपको यहाँ पे फंक्शन प्रोवाइड होता है add post frame call back, इसको हम यूज करेंगे और सिंपली इसके अंदर हम अपनी लाइन को पेस्ट करेंगे। ओके, तो अब क्या होगा, फर्स्ट आपका यूआई पार्ट बिल्ड हो जाएगा, देन आपकी यहाँ पे ये गेट डेटा लाइन ट्रिगर होगी। तो यहाँ से मैं इस कंसोल को यहाँ से अप करता हूँ और दोबारा से यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो इस बार आपको यहाँ पे कोई भी एरर शो नहीं होगी। फर्स्ट आपका यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर शो होगा, उसके बाद आपको यहाँ लिस्ट शो होगी।
ये देखिए फर्स्ट आपका यहाँ लोडिंग एनिमेशन जैसे ही कंप्लीट हो गया और आपके यहाँ पे लिस्ट शो हो गई और यहाँ पे आपको कंसोल में कोई भी एरर शो नहीं हो रही। अब यहाँ पे जो हमारा लास्ट पार्ट था जिसमें आपको यहाँ पे आइकन शो हो रहा था, अगर वो फील्ड है तो हमें उसे अनफिल्ड करना है, अगर वो अनफिल्ड है तो उसे हमें फिल्ड करना है। अब यहाँ पे जो हमारा लिस्ट स्टाइल के अंदर ट्रेलिंग प्रॉपर्टी होती है उसके अंदर हम ये फंक्शनलिटी को इंप्लीमेंट करेंगे। अब यहाँ पे आइकन शो कराने से पहले आपको ये चेक करना पड़ेगा कि इसकी प्रीवियस वैल्यू क्या है। देखिए जो हमारी ऑल डेटा लिस्ट थी इसके अंदर हमारी एक फेवरेट नाम की की है, अगर इसकी वैल्यू यहाँ पे येस होती है तो यहाँ पे हम फील्ड आइकन शो करेंगे, अगर इसकी वैल्यू यहाँ पे नो होती है तो सिंपली यहाँ पे हम अनफिल्ड शो करेंगे, अगर इसकी वैल्यू यहाँ पे लोडिंग होती है तो हम सर्कुलर इंडिकेटर शो कराएंगे। तो यहाँ यूआई पार्ट में मैंने एक नीचे विजिट क्रिएट किया है, इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो इसको यहाँ से अनकमेंट करते हैं। तो यहाँ पे इसका नाम है विजिट शो, जिस इसके अंदर आपको यहाँ पे टोटल तीन वैल्यूज को पास करना है। फर्स्ट आप यहाँ पे पास करोगे जो भी आपकी फेवरेट की में वैल्यू स्टोर्ड होगी, मतलब जो भी यहाँ पे येस, नो और लोडिंग जो भी स्टोर्ड होगा वो आप इस वेरिएबल के अंदर पास करोगे। सेकंड आपको यहाँ पे इंडेक्स पास करना है कि किस डेटा आइटम के ऊपर आप ये ऑपरेशन परफॉर्म करने वाले। थर्ड आपको यहाँ पे सिंपली Provider पास करना है ताकि जो भी आप फंक्शन कोड करो अपने डेटा Provider के अंदर उसको आप यूज कर पाओ। तो यहाँ पे हमने शो नाम का एक वेरिएबल क्रिएट किया जिसका टाइप यहाँ पे विजिट होने वाला है। अगर जो हमारी वैल्यू है ये यस होने वाली है तो इसके अंदर हम स्टोर कराएंगे फील्ड आइकन। अगर इसकी वैल्यू नो है तो यहाँ पे हम स्टोर करा रहे हैं अनफिल्ड आइकन। अगर इसकी वैल्यू यस और नो नहीं है मतलब लोडिंग है तो हम शो करा रहे हैं स्पिन किट। ओके, then उसके बाद सिंपली जो हमारा कंटेनर विजिट होता है इसमें हम अपने चाइल्ड में पास कर दे रहे हैं शो वेरिएबल जो हमने टॉप पे कोड किया था। ओके, और इसको हमने रैप किया यहाँ पे गेस्चर डिटेक्टर के अंदर ताकि हम अपने फंक्शन को ट्रिगर करा पाए। तो सिंपली जो हमारी लिस्ट स्टाइल के अंदर ट्रेलिंग प्रॉपर्टी है उसको हम यूज करते हैं। तो सिंपली अपन यहाँ पे टाइप करेंगे ट्रेलिंग और यहाँ पे अपन टाइप करते हैं विजिट शो। देन उसके बाद यहाँ पे वैल्यू को पास करने के लिए सिंपली हम यहाँ पे इसको यूज करेंगे और इसकी की को सिर्फ आपको चेंज करना है। यहाँ पे जो हम की यूज करेंगे वो हम यूज करेंगे यहाँ पे फेवरेट वाली की। ओके, तो सिंपली इसको यहाँ से रिमूव करते हैं। देन उसके बाद इंडेक्स आपको इस आइटम बिल्डर के अंदर से प्रोवाइड हो जाएगा। देन उसके बाद लास्ट में जो आपको यहाँ पे Provider का नेम पास करना है ये आपको सेम पास करना है जो आपको यहाँ कंज्यूमर विजिट के अंदर आपने टाइप किया था। सिंपली यहाँ से इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। ओके, तो अब इस फाइल को हम सेव करेंगे और जो भी इस फेवरेट की के अंदर वैल्यू स्टोर्ड होगी येस और नो उसके बिहाफ पे आपको यहाँ पे आइकन शो होंगे। तो इसको हम सेव करते हैं और ये आपको यहाँ पे आइकन शो होगा। ओके, अब हमें क्या करना है, इस आइकन के ऊपर हम प्रेस करेंगे तो हमें अपना फंक्शन ट्रिगर करना है। तो उस फंक्शन को सबसे पहले हम कोड करेंगे प्रैक्टिस Provider के अंदर और कॉल करेंगे अपने इस बटन के ऑन प्रेस्ड इवेंट पे। ओके, सिंपली यहाँ पे हम एक नेक्स्ट फंक्शन को क्रिएट करते हैं। लेट्स इसका नाम देते हैं यहाँ पे चेंज स्टेटस और इसके अंदर आपको दो वैल्यू चाहिए जो आपकी यहाँ पे ओल्ड वैल्यू थी और सेकंड आपको इंडेक्स, ताकि आप लिस्ट के अंदर उस इंडेक्स के वैल्यू चेंज करा पाओ। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले जो हमारी ऑल डेटा लिस्ट थी इस पर आपको इस पर्टिकुलर इंडेक्स पे जाना है और इसके अंदर जो आपकी फेवरेट की थी उसको आपको लोडिंग सेट करना है ताकि आपका यूआई पार्ट रिबिल्ड हो जाए। तो सिंपली हम यहाँ पे देते हैं लोडिंग। देन उसके बाद सिंपली आपको करना है नोटिफाई लिसनर्स ताकि आपका यूआई पार्ट रिबिल्ड हो जाए। देन उसके बाद यहाँ पे सिंपली आपको अपने सर्वर कॉल्स क्रिएट करनी है जो भी आप यहाँ पे डेटाबेस से कम्युनिकेशन करना चाहते हो। तो हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे एक गैप लेंगे ताकि आपको ऐसा शो हो कि हम सर्वर पे रिक्वेस्ट क्रिएट किए। तो यहाँ पे सेकंड्स को इस बार वन करते हैं, इसको चेंज करते हैं सिंक्रोनस फंक्शन में।
देन उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे चेक करेंगे जो हमारी वैल्यू प्रॉपर्टी थी, अगर इसकी वैल्यू नो थी तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो आपके यहाँ पे लिस्ट है इसको येस कर देंगे, इसको कॉपी करते हैं यहाँ पे पेस्ट और इसकी वैल्यू यहाँ पे येस सेट कर देते हैं। ओके, और अगर ऐसा नहीं है तो सिंपली हम इसको यहाँ पे नो सेट कर देते हैं। तो यहाँ पे करते हैं और लास्ट में यूज़ करेंगे नोटिफाई लिसनर ताकि आपका यूआई पार्ट रिबिल्ड हो जाए। ओके, अब इसको सेव करते हैं और इस फंक्शन को सिंपली हमें कॉल कराना है। तो जाते हैं अपने प्रैक्टिस डॉट डार्ट और यहाँ पे जो अपने गेस्चर डिटेक्टर था इसके अंदर हम अपने फंक्शन को कॉल करेंगे। तो फंक्शन को कॉल कराने के जो आपने यहाँ पे Provider एज ए इनपुट लिया था इसको आपका नेम टाइप करना है, इसके अंदर जो आपका चेंज स्टेटस फंक्शन था इसको आपको कॉल करना है। वैल्यू के अंदर हमने सेम वैल्यू पास ऑन कर दी है जो फेवरेट की के अंदर स्टोर हो गया और इंडेक्स यहाँ पे पास कर दिया जो यहाँ पे इनपुट पैरामीटर लिया था। अब इस एप्लीकेशन को हम दोबारा से रिस्टार्ट करेंगे तो आपकी यहाँ सारी फंक्शनलिटीज आपको वर्किंग शो अप हो जाएंगी। ओके, फर्स्ट आपका यहाँ पे डेटा लोड हो रहा है, जैसे ये डेटा लोड हो जाएगा आपको यहाँ पे यूआई पार्ट शो हो जाएगा। इसके बाद अगर आप यहाँ पे हार्ट आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर शो हो रहा है। अब ये फील्ड आइकन में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद हम किसी भी फील्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपके लोडिंग और ये अनफिल्ड हो गया। ओके, देन लास्ट में अगर फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये लिस्ट आपकी रिफ्रेश हो जाएगी। ये देखिए। तो अगर हम इस वीडियो को रैप अप करें कि आप प्रोवाइडर्स की हेल्प से एपीआई कॉल्स कैसे इंप्लीमेंट करोगे, सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना डेटा Provider क्लास क्रिएट करना है जो एक्सटेंड करेगा चेंज नोटिफायर को। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे अपने वेरिएबल्स और फंक्शंस को कोड करना है, उसके अंदर जो भी आपको चेंजेस करने हैं उसके बाद आपको सिंपली कॉल करना है नोटिफाई लिसनर ताकि आपका यूआई पार्ट दोबारा रिबिल्ड हो। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे अपने डेटाबेस के ऊपर रिक्वेस्ट क्रिएट करनी है, उसके बाद जो भी ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना है वो परफॉर्म करना है। लास्ट में आपको यूज करना है नोटिफाई लिसनर ताकि आपका यूआई पार्ट दोबारा से रिबिल्ड हो जाए। ओके, देन उसके बाद सिंपली मेन डॉट डॉट में अपने Provider को यहाँ पे रजिस्टर करना है। देन उसके बाद यूज करने के लिए कंज्यूमर के अंदर आप इस Provider को यूज कर सकते हैं। और आपको जहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है, जब भी आप विजिट ट्री के बाहर अपने प्रोवाइडर्स को यूज करना तो इसके अंदर जो हमारी लिसन प्रॉपर्टी होती है इसको आपको फॉल्स सेट करना है। और जब इनिट मेथड के अंदर आप इसको कॉल करेंगे तो सिंपली आपको वेट करना है, फर्स्ट आपका विजिट ट्री बिल्ड हो जाए, उसके बाद आपको कॉल करना है अपने इस फंक्शन को। तो इसके लिए सिंपली आप यूज करना विजिट बाइंडिंग डॉट इंस्टेंट। देन उसके बाद जो हमारा add post frame call back function होता है इसके अंदर ही आप अपने फंक्शन को कॉल करें। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आएगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी फ्रेंड्स।